और ये चालीस इंच का कम्बो बोर्ड है। और ये जो बोर्ड है ये आप बत्तीस इंच, चालीस इंच और बयालीस इंच सेट में भी इसको आप लगा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. तो देख सकते हैं आज मैंने एक बोर्ड मार्केट से ख़रीद के लेके आए हैं, ये चालीस इंच यूनिवर्सल कम्बो बोर्ड। और ये जो बोर्ड है इसका फीचर्स क्या क्या है और इसका रेजुलेशन कौन सा कौन सा रेजुलेशन में ये सेट होगा, इस सारे कुछ इस वीडियो में बताएंगे। और ये जो बोर्ड है इसका इंस्टॉलेशन करके भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये जो बोर्ड है ये एच डी और फुल एच डी में ये होगा, रेजुलेशन में सेट होगा। तो देखिए इधर इसका जो कंपनी ने जैसा बताया है, ये इसका H D resolution one three six six into seven six eight और one nine two zero into one zero eight zero, ये दोनों रेजुलेशन में सेट होगा। और देखिए इसका इसका रेजुलेशन कोड भी बताया गया है यहाँ पे, दोनों रेजुलेशन कोड, इसका सर्विस मेनू भी बताया गया है। और ये जो बोर्ड है इसके साथ ये इनबिल्ट सॉफ्टवेयर है, इस, इस बोर्ड के लिए आपको सॉफ्टवेयर भी नहीं करना पड़ेगा और ये ओरिजिनल रिमोट भी वर्क करेगा। तो चलिए इसको पहले हम खोल के दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या है पैकेट। अभी तक मैंने इसका सील भी नहीं खोले हैं, देख सकते हैं दोनों साइड से इसका सील है। और ये चालीस इंच का कम्बो बोर्ड है। और ये जो बोर्ड है ये आप बत्तीस इंच, चालीस इंच और बयालीस इंच सेट में भी इसको आप लगा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको इसका जो पैनल वीसीसी है ये बत्तीस इंच सेट में इसका बारह वोल्ट होना चाहिए। तो चलिए पहले इसको खोल के दिखाते हैं। तो देखिए इसको खोल दिया है, तो ये इसका रिमोट, और उसके बाद देखिए इसका, और उसके बाद क्या आते हैं इसका आईआर और कीपैड, इसको हम साइड में कर देते हैं। और इसके बाद ये इसका जो बोर्ड, देखिए इसका पैकेट में जैसा पिक्चर है वैसा इसका बोर्ड का नहीं है, देख सकते हैं। देखिए ये इसका बोर्ड है। बोर्ड का मैं मॉडल नंबर आप लोगों को मैं बता देता हूँ, T dot R six seven dot eight zero one. ये जो बोर्ड है इसमें जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आप इसको, इस बोर्ड को आप बत्तीस इंच सेट में भी लगा सकते हैं। और मैं इस वीडियो को लास्ट में दिखाऊंगा इसका बत्तीस इंच के सेट में इसको इंस्टॉल करके, क्योंकि बत्तीस इंच के सेट में जो पहले जो बोर्ड आता था उसमें आपका जो पैनल वीसीसी का जो जंपर रहता था फाइव वोल्ट और बारह वोल्ट के लिए, इस बोर्ड में ऐसा कुछ नहीं दिया गया है। ये ओनली फॉर बारह वोल्ट पैनल में ही काम करेगा। अगर आप बत्तीस इंच का बत्तीस इंच के लिए आप खरीद रहे हैं तो आप ज़रूर एक बार ध्यान दीजिए अपना पैनल वीसीसी के ऊपर। बोर्ड का जो वोल्टेज चार्ट है, वोल्टेज चार्ट टेलीग्राम चैनल पे ये आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि जब ये ख़राब हो जाएगा तब आप लोग उसको देख के आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। मैं वोल्टेज जो चार्ट है उसको मैं दे दूंगा मेरा टेलीग्राम चैनल पे, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो चलिए इसको हम पहले इस जो मेरे पास जो बत्तीस इंच सेट है उस पर लगा के आप लोगों को चेक करके सारे कुछ दिखाते हैं। तो ये है हमारा बत्तीस इंच का सेट। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको इधर दो स्क्रू को फंसाएंगे और टेस्ट करके आप लोगों को सामने दिखाएंगे।
कि ये जो बोर्ड है ये 32 इंच, 40 इंच और 42 इंच सेट में काम करेगा कि नहीं, इसी के लिए आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिए। और अभी हम टीवी को सीधा करेंगे, उससे पहले आप लोग को हम दिखा देते हैं। देखिए ये 32 इंच का सेट है, यहाँ पे इसका लिखा हुआ है, ये आप गूगल में सर्च करके देख सकते हैं। ये 32 इंच का पैनल है। तो अभी हम क्या करेंगे, वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके इसको सीधा करके आप लोग को दिखाते हैं। तो देख सकते हैं मैंने ये जो टीवी है, टीवी को हमने सीधा कर लिए हैं और उसका आईआर सेंसर भी इधर कर दिए हैं। अभी इसमें टीवी में पावर ऑन करेंगे। तो देखिए ये पावर ऑन का जो रेड इंडिकेटर है ये ग्लो हो चुका है। अभी इसको हम स्टैंड बाई से रिलीज करते हैं। तो देखिए इस, इसका हम पावर बटन प्रेस करेंगे, इधर से स्टैंड बाई से रिलीज हो गया है। अभी देखते हैं इसमें पिक्चर आते हैं कि नहीं आते हैं। तो देखिए इसमें सिर्फ ब्लैक ब्लैक बैक लाइट जो है ये जल रहा है, इसका पिक्चर कुछ नहीं आ रहा है। तो पहले हम क्या देखेंगे, इसका जो रेजुलेशन कोड, तो इसका जो रेजुलेशन ये कोड है ये तेरह सौ छियासठ इंटू सात सौ अड़सठ है। तो इसके लिए आपको कोड है आपका input three double one eight one. देखिए input three double one eight one. तो पहले हम इसका जो रेजुलेशन है रेजुलेशन को सेट करते हैं, input three double one eight one. देखिए कर दिए। ये अभी टीवी एक बार स्टार्ट होगा। अभी देखते हैं इसमें पिक्चर आते हैं कि नहीं। अभी देखिए ये भी लिख के इधर आ गया है, लेकिन इसका पिक्चर में थोड़ा सा क्लियर नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका जो सर्विस मेनू लिखा हुआ है देखिए इनपुट डबल वन फोर सेवन या तो फिर इनपुट टू फाइव एट जीरो। तो हम दोनों कोड को प्रेस करके देखते हैं। इनपुट टू फाइव एट जीरो ये भी काम नहीं कर रहे हैं। कई बार क्या होता है, आप लोग मार्केट से बोर्ड बोर्ड तो खरीद के लेके आते हैं, लेकिन यहाँ पे जैसा बताया गया है उस तरह के इसका सर्विस मेनू नहीं ओपन होते हैं। अभी यहाँ पे बताया गया है कि इनपुट, अभी हम क्या करेंगे, इनपुट को छोड़ के हम मेनू को दबा के देखेंगे एक बार। तो देखिए इधर मेनू, ये इसका मेनू है, मेनू डबल वन फोर सेवन शायद नहीं हुआ, दोबारा करते हैं, मेनू डबल वन फोर सेवन। तो देखिए जैसे ही मैंने किया है अभी इसका सर्विस मेनू खोल चुका है, फैक्ट्री सेटिंग। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले इसका जो जनरल सेटिंग्स है, जनरल सेटिंग्स में क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पावर ऑन लोगो जो है आप इसमें Videocon, LG, Cromax, Panasonic, Philips, Samsung, आपका जो भी पैनल होगा उसके हिसाब से आप इसका जो लोगो है लोगो आप सेट कर सकते हैं। तो मान लीजिए अभी हमने सेट किया है सोनी का, तो देखिए यहाँ पे ये सोनी आ चुका है। ये जो है पावर ऑन ऑफ मोड है, और मतलब जब आप टीवी को ऑन करेंगे तब ये पहले जैसा पहले जैसा कि है मेरा रिमोट से इसको ऑन करना पड़ता है। अभी अगर इसको ऑन कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली टीवी ऑन हो जाएगा। और ये है टू आवर्स ऑफ, मतलब ये दो अगर आप नहीं चलाएंगे, मतलब चला के छोड़ देंगे तो दो घंटा बाद ये बंद हो जाएगा। तो इसको हम अभी कुछ नहीं करते हैं, बैक बैक जाते हैं। उसके बाद जाएंगे पैनल सेटिंग्स। पैनल सेटिंग्स में ओके करते हैं। अभी देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है कलर डेप्थ, कलर डेप्थ है आपका एट बिट। अभी हम इसको चेंज करके देखते हैं पिक्चर में क्या चेंजेस आ रहा है। एक बार टेन बिट किया, पिक्चर क्लियर नहीं हुआ। ट्वेल्व बिट किया, पिक्चर कलर नहीं हुआ। देखिए अभी जैसा ही मैंने सिक्स बिट कर दिया, एक पिक्चर मेरा क्लियर हो गया है, देख सकते हैं। फिर से हम इसको बैक जाते हैं एक बार, देखिए ये पिक्चर अभी क्लियर दिखने शुरू हो गया है। ओके, तो हम इसको एक बार एग्जिट कर देते हैं टोटली और एक बार टीवी को ऑफ करके ऑन करते हैं। देखिए टीवी को ऑफ कर दिया, फिर से इसको ऑन करेंगे। रिमोट को हम इधर ही हम छोड़ देते हैं, रिमोट को नहीं पकड़ेंगे, टीवी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। देखिए ऑटोमेटिक ऑन हो गया है। ये सोनी का भी लोगो आ चुका है, देख सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसा था कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। Thank you.